क्या आप जानते हैं भारत का पहला रोकेट साइकल पर ले जाया गया था क्या आप जानते हैं भारत एकमातर ऐसा देश है जहां गायों के अधिकारों के लिए बिल दर्ज है आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही भारत देश के फैक्ट से आपको रूबरू कराएंगे हेलो फ्रेंड नमस्कार चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो फैक्ट नमबर वन डॉक्टर एपीजी अब्दुल कलाम ने 26 मई 2006 को स्विजर लेंड का दौरा किया था और उस दिन को राष्ट रूप से स्विजर लेंड में विज्ञान दिवस के रूप में जाना जाता है फैक्ट नमबर टू युनिस्को की विश्व विरासत स्थल की सुची में 40 से अधिक भारतिय आकर्शनों के साथ भारत के दो सबसे खुबसूरत सहर है जिन में से एक है आहमदाबाद और दूसरा है दपिंग सिटी जैपूर फैक्ट नमबर थ्री दुनिया में सबसे बड़ा परिवार मिजोरम के बक्टावंग गाउं में अपनी सो कमरो वाली हवेली में राते है मिश्टर जियोना चाना दुनिया के सबसे बड़े परिवार का मुख्या है जिसमें 181 सदस्य है उनकी 49 पत्निया है 92 बच्चे है 14 बेटिया है और 33 पोते है फैक्ट नमबर 4 बांदरा वर्ली सीलिंग में स्टील के तारे प्रिथवी के सरकमफरेंस के बराबर है यह भारत के बारे में एक फैक्ट है जो बहुत से लोग नहीं जानते प्रते केबल 900 टन वजन टकने में सच्चम है पूरे प्रतिस्टान का वजन 50,000 अफरीकी हातियों के बराबर है जम्मू में दुनिया का सबसे उचा रेल पूल आइफल टावर से लगबग 35 मेटर लंबा है जम्मू और कश्मीर में मेराब के आकार का चिनाव पूल दुनिया का सबसे उचा रेल पूल है यह चेनाव नदी पर 1188 फीट की उचाई पर स्थीत है यह भारत के बारे में एक विश्व रिकॉर्ड तोडने वाला फैक्ट है दूद और दूद प्रोड़क्ट आपको अच्छा लगता होगा यह आपके लिए एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट है 2018 में 176.3 मिलियन टन से अधिक तक पहुचने के बाद भारत दुनिया का सबसे बड़ा दूद उत्पादक देश बन गया आप देख सकते हैं 2015 से लेके 2018 तक का रिकॉर्ड फैक्ट नमबर 7 भारत का पहला रॉकेट एक साइकिल द्वारा ले जाया गया था 1963 में इसरो ने आधुनिक समय के त्रीवंदरम के बाहरी इलाके थुमबा में एक चर्च से अपना पहला रॉकेट लॉंच किया था लॉंचिंग पैड को बाद में विक्रम साराबाई स्पेस सेंटर वी एस एस सी के रूप में जाना जाने लगा फैक्ट नमबर 8 भारत दूसरा सबसे बड़ा अंग्रेजी बोलने वाला देश है देखे लिस्ट टॉप 10 इंग्लिस स्पिकिंग कंट्रिस इन दे वर्ड जिसमें भारत दूसरे स्थान पर है फैक्ट नमबर 9 श्री नगर में डाल लेक में विश्व का एक मातर फ्लोटिंग पोस्ट आफिस है ना केवल दुनिया का सबसे मुहत्वपूर्ण पोस्ट आफिस के लिए जाना जाता है बलकि श्री नगर में डाल लेक पर इसका बहुत ही अज़ थाई पोस्ट आफिस है एक हाउस बोट पर बैठे है इसमें एक म्यूजियम भी शामिल है भारत में तीलाग से अधिक मस्जिते हैं देश की 14.2% आबादी मुस्लिम समुदाय से होने के कारण भारत में दुनिया में मस्जितों की संख्या सबसे अधिक है कुछ प्रसित जामा मस्जित न्यूदिल्ली में है मक्का मस्जित हैदराबाद में है फैक्ट नमबर 11 रहस्मई एंटी ग्रैविटी पहाडिया लदाग में है मैंगनेटिक और साथ में एंटी ग्रैविटी प्रभाव यहां पड़ता है यह भारत की एक मात्र मैंगनेटिक पहाडी है एक पीले रंग के नोटीस बोर्ड द्वारा चिनित किया गया है जो निर्देश को मंत्र देता है और आपकी अपनी कार को नीट्रल गेर पर सही जगा पर रखता है जिसे सफेद पेंट द्वारा चिनित किया गया है यह एक आपको विश्मिय में छोड़ देगा क्योंकि आपकी कार अपने आप ही उपर की ओर बढ़ना शुरू कर देगा एक मीटियोर ने महाराष्टरा में औरंगाबाद से चार घंटे की ड्राइपर ब्रेट टेकिंग लोनार लेक का निर्मान किया और महाराष्टरा के सरुषेष्ट गुप्त रहस्यों के रूप में दोगुना हो गया इस लेक को लगभग बावन हजार साल पहले एक विशाल मीटियोर द्वारा बनाया गया था फैक नमबर थर्टिन पांच हजार साल पुराना वारा नसी दुनिया के सबसे पुराने बसे हुए थानों में से एक है गंगा नदी के तट पर स्थित और देश के पियम नरेंद्र मोदी द्वारा संसद में प्रतिनिदित किया गया बनारस या वारा नसी की पवित्र सहर कम से कम 3000 साल पुराना है हिंदु पौरानिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने 5000 साल पहले इस शहर का निर्मान कड़ाया था फैक नमबर फोटीन भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसमें गाय के अधिकारों के बिल है गायो को हिंदु धर्म में पवित्र माना गया है और समिधान में नियमों का एक सेट है जो गायो की विक्री और वद को रोकता है आज के लिए बस इतना ही अब हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और हाँ जाने से पहले लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए